हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आप सभी ठीक है ना? और घर पे बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं ना? आज हम क्लास थर्ड की साइंस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये साइंस का हमारा थर्ड चैप्टर है, पानी रे पानी। ये तो आपने पढ़ लिया होगा। अब हम इसकी ये वाली एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है? ये दिया, ये है देखिए, नीचे दिए जिन कामों में पानी की ज़रूरत है उन पर राइट का निशान लगाइए। ये हमें बॉक्स दिए गए हैं और ये हमें लिखा हुआ है, हम इसको पढ़ेंगे और देखेंगे कि जिन कामों में पानी की जरूरत है उस पर हम राइट का निशान लगाएंगे। जैसे ये सबसे पहले लिखा है खेलने में, खेलने में पानी की जरूरत होती है? नहीं होती ना, तो खेलने में तो कोई पानी की जरूरत नहीं है। आटा गूंथने में, अगर पानी नहीं होगा तो हम आटा नहीं गूंथ सकते, रोटी नहीं बनेगी, तो हम इस पर राइट का निशान लगाएंगे। ये देखिए चित्र बनाने में, चित्र बनाने में भी हमें पानी की जरूरत होती है। अगर हम कलर को पानी में नहीं घोलेंगे तो फिर वो चित्र नहीं बना सकते। गाना गाने में, गाना गाने में तो पानी की जरूरत नहीं होती है। लिखने में, लिखने में भी नहीं होती है। पौधे को उगाने में, पौधे को उगाने में तो पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है। चाय बनाने में, चाय बनाने में भी पानी की ज़रूरत होती है, पानी नहीं होगा तो हमारी चाय नहीं बनेगी। नाव चलाने में, नाव हम सड़क पे तो नहीं चला सकते, हम पानी में ही चलाते हैं, तो हमें इसमें पानी की ज़रूरत होगी। पंखा चलाने में, इसमें पंखा चलाने में हमें पानी की ज़रूरत नहीं होती। अब ये देखिए, ऐसे चार काम लिखो जो तुम पानी के बिना कर सकते हो। हम पानी के बगैर क्या क्या कर सकते हैं? जैसे कि हम आ, किसी से बात कर रहे हैं तो बात करने में पानी की ज़रूरत तो नहीं हो सकती कि हम बोल सकते हैं, किसी से भी बात कर सकते हैं। और सबसे फिर हम चल सकते हैं, कहीं घूमना फिरना होता है, हमें पानी की ज़रूरत होती नहीं है तो हम चल सकते हैं, ठीक है। और देखिए पढ़ने में, अब मैं लिख रही हूँ, लिखने में भी नहीं है, पढ़ने में भी नहीं होती पानी की ज़रूरत, तो यहाँ पे हम लिखते हैं पढ़ने में। और खेलने में भी, खेलने में भी पानी की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। अब ये देखिए, तुम पानी के बिना नहीं कर सकते। अब कोई काम ऐसे हैं कि जो हम पानी के बगैर नहीं कर सकते, जैसे कि खाना बनाना, खाना बनाना हम पानी के बगैर नहीं कर सकते ना, तो हमें उसमें पानी लगेगा ही, पानी की जरूरत पड़ेगी ही। और जैसे पेड़, हम कोई पौधा लगाते हैं, पौधे को बड़ा करने के लिए पानी की जरूरत होती है, लेकिन हमें कपड़े धोने के लिए, कपड़े धोने के लिए तो पानी की जरूरत नहीं होती है। और ये देखिए बर्तन धोने, हम तुम पानी के बिना नहीं कर सकते, हम बर्तन धोने तो बिल्कुल नहीं कर सकते क्योंकि बर्तन तो पानी से ही धुलेंगे। और हमें नहाना, नहाना तो हमें पानी से ही पड़ेगा ना, ठीक है। अब ये देखिए, ये लिखा है इन कामों में सबसे ज़्यादा पानी जिसमें लगता है उसे पहले लिखिए, बाकी को ज़्यादा से कम के क्रम में लिखिए। सबसे हमारे ये देखिए ये लिखा है नहाने में, पानी में, पीने में, घर धोने में, खेत में और आटा गूंथने में, ये हमें दिए गए जिसमें सबसे ज़्यादा पहले पानी लगेगा हमें उसको सबसे पहले लिखना है, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, पांचवें पे। तो सबसे ज़्यादा इनमें कहाँ पानी लगेगा? खेत में पानी देने में। तो खेत में हम कोई फसल भाई उगाते हैं तो उसको सबसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं सबसे पहले खेत में।
खेत में पानी देने में, ठीक है? उसके बाद दूसरे नंबर पे, अब दूसरे नंबर पे हमें यहाँ पे क्या होता है, घर धोने में। घर हमारा बड़ा होता है, दो कमरे तीन कमरे होते हैं, तो उसको धोते तो ज़्यादा पानी की जरूरत होती है ना, तो घर धोने में। और तीसरे नंबर पे इसमें क्या आएगा, जो थोड़े से कम पानी की जरूरत होती है नहाने में। नहाना है तो हम आधी बाल्टी में भी नहा सकते हैं, एक बाल्टी में भी नहा सकते हैं, तो हमें नहाने में, ठीक है। और उससे भी कम पानी हमें किस में लगता है, पानी पीने में, है ना। एक ही गिलास पानी पीते हैं हम दिन में, हम सात आठ गिलास पानी पीते हैं तो कम ही पानी हो गया ना। और उसके बाद सबसे ज़्यादा, सबसे थोड़ा पानी लगता है आटा गूंथने में, ठीक है, सबसे कम आटा गूंथने में, ठीक है बच्चों। अब तो बच्चों आपको साइंस की लेसन थ्री की पानी रे पानी की एक्सरसाइज समझ में आ गई होगी ना। अब आप इसको घर पे बैठ के प्रैक्टिस करना। Okay, thank you.